Hello students, I welcome you once again to this channel Prabhavi competition. अब मैं सबका स्वागत करता हूं दोस्तों और आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और तैयारी भी बहुत जम के कर रहे होंगे। दोस्तों जो ये हमारी पर्टिकुलर सीरीज चल रही है, ये सीरीज़ है arihant की, ठीक है, arihant की ये सीरीज़ है, arihant के सब्जेक्टिव gk की। देखिए ऑब्जेक्टिव वाली जो 25,000 ऑब्जेक्टिव नहीं वन लाइनर कह सकते हैं, वो तो हमने कवर कर ही रखी है और इसमें भी हमने बहुत सारा पोर्शन कवर कर लिया है, ठीक है। इसमें हिस्ट्री हमने कवर कर लिया है, ज्योग्राफी भी लगभग कवर कर चुके हैं। अ, आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है ocean and related aspects. Ocean के साथ जुड़े हुए बहुत सारे फीचर्स हैं, बहुत सारी उनकी एस्पेक्ट्स हैं जो कि डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि चैनल पे अगर नए हैं आप और अभी तक नहीं सब्सक्राइब कर रखा है, डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचता रहे। चलिए स्टार्ट करेंगे इस टॉपिक को, ओशियन एंड रिलेटेड एस्पेक्ट। पहला पॉइंट कहता है कि the water component of earth is called hydrosphere. अब देखिए हाइड्रोस्फीयर जब कहा जाता है, वाटर कंपोनेंट की बात की जाती है, तो इसमें वाटर का हर फॉर्म काउंट होता है, चाहे वो वाटर लिक्विड में हो, वाटर सॉलिड यानी कि कह सकते हैं कि आइसी फॉर्म में हो, या फिर वाटर जो है गैसेस फॉर्म में यानी कि वाटर वेपर हो। इन सब एस्पेक्ट को मिला दिया जाए तो हाइड्रोस्फीयर बनता है। कैसे? नदियों में आपको बिल्कुल लिक्विड वाटर देखने को मिलता है, समुंदर में, oceans में लिक्विड वाटर देखने को मिलता है। इसके अलावा आपको जो क्लाउड्स दिखते हैं वो, या फिर एयर में जो वाटर वेपर है वो भी हाइड्रोस्फीयर के ही पार्ट है, ठीक है। इसके अलावा जो आइस सीट है वो भी हाइड्रोस्फीयर का ही पार्ट, पार्ट है। So the water component of earth is called hydrosphere. It includes the ocean, इस oceans है, सीज है, लेक्स है, पॉन्ड्स है, रिवर्स है एंड स्ट्रीम्स है, ठीक है। ये सब जो है सब में वाटर है, सब में वाटर ओशियन में है, सीज में है, लेक्स में है, पॉन्ड्स में है, रिवर्स में है, स्ट्रीम्स में है। So the hydrosphere covers about 70% of the surface of the earth. Earth के सरफेस पे जितना भी सरफेस है, जितने कॉन्टिनेंट है वो लगभग 30% ही है। मतलब जो कह सकते हैं कि टेरेस्ट्रियल पार्ट है वो मात्र 30% है, बाकी पूरा जो है पानी ही पानी है, समुंदर ही समुंदर है, सी ओशियन सब मिला दिया जाए तो पूरा पानी से भरा हुआ है। 70% हमारा जो है अर्थ का सरफेस प्लानिट का पानी है, इसीलिए इसको ब्लू प्लानट भी कहते हैं क्योंकि ब्लू दिखती है ये पानी की वजह से। oceans की बात करेंगे सबसे पहले, सो देर आर 4 oceans, चार ओशियन है जिसमें पैसिफिक ओशियन बोलते हैं, Pacific ocean, Atlantic ocean, Atlantic ocean, Arctic ocean इंडियन ओशियन, ठीक है। तो ये चार ओशियन है, चार ओशियन है। इनके बारे में जानने से पहले बता दूं कि there are four oceans and in the order their size are. सबसे बड़ी हमारी पैसिफिक ओशियन है, बहुत बड़ी है, ह्यूज, लार्ज है, लार्जेस्ट और डीपेस्ट ये जो ओशियन है ये हमारी ओशियन, चारों ओशियन में पड़ती है। फिर अटलांटिक ओशियन जो कि, अ, कह सकते हैं कि अमेरिकन कॉन्टिनेंट को, अमेरिकन कॉन्टिनेंट को यूरोप और नीचे जो है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से ये अलग करता है, लगभग एस शेप में ये बहता है, ठीक है। अटलांटिक ओशियन दूसरे नंबर पे आता है। फिर आता है इंडियन ओशियन, इंडिया के नाम पे ही इस ओशियन का नाम रखा गया है इंडियन ओशियन। और फिर आता है आर्कटिक ओशियन जो कि ऊपर वाला जो ओशियन है पोलर रीजन में, वो ओशियन को आर्कटिक ओशियन कहते हैं। So the average depth of ocean on the earth is about 4 kilometre. Average depth तो 4 किलोमीटर है, बट कहीं कहीं बहुत गहरा है, ठीक है। अब इनके कुछ सेलिएंट फीचर्स की बात करेंगे मेजर oceans की। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग पैसिफिक ओशियन के सेलिएंट फीचर के बारे में। तो जैसा कि बताया मैंने कि लार्जेस्ट ये और डीपेस्ट दोनों है, मतलब कि सबसे बड़ी भी है एरिया वाइज में और सबसे गहरी भी है। एक वर्ल्ड का डीपेस्ट ट्रेंच, जो कि गहरान की बात आपके डीप, डीपनेस की बात बताएगा, वर्ल्ड का डीपेस्ट ट्रेंच जो है वो है Mariana trench, Mariana, Marina trench बोलते हैं। ये ट्रेंच पैसिफिक ओशियन में ही है और इसकी गहराई माउंट एवरेस्ट से भी ज़्यादा है। इसकी गहराई माउंट एवरेस्ट से भी ज़्यादा है। ये 11,033 किलोमीटर, मीटर होगा, किलोमीटर नहीं होगा, यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा दे दिया, किलोमीटर नहीं होगा, मीटर होगा, ठीक है, इतनी गहरी है। यहाँ पे करेक्शन कर रहा हूँ मैं। तो कह सकते हैं कि पूरी ये लार्जेस्ट है चारों ओशन में, डीपेस्ट भी है और मोस्ट ऑफ द आइलैंड जो है ओशन के वोल्केनिक है यहाँ पे, ठीक है। पैसिफिक ओशियन में मोस्ट ऑफ द जो आइलैंड्स हैं वो वोल्केनिक नेचर के हैं, फटते रहते हैं। पैसिफिक ओशियन में रिंग ऑफ फायर भी पड़ता है, जो कि कुछ नहीं रिंग जैसा बन जाता है। ये वोल्केनिक, वोल्केनोज का ही ये रिंग है। कोरल ओरिजिन के भी कुछ आइलैंड है, कोरल ओरिजिन के भी कुछ आइलैंड है। कोरल जो है सूक्ष्म, बहुत सूक्ष्म जलीय जीव होता है, कोरल्स मिल के बनाते हैं, एक साथ आते हैं तो बड़े-बड़े आइलैंड भी बना देते हैं। जैसे कि दुनिया का सबसे बड़ा रीफ जो है कोरल रीफ, वो ग्रेट बैरियर रीफ बोलते हैं, ये ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। मरियाना ट्रेंच, मरीना ट्रेंच मैंने बताया ही कि वर्ल्ड का डीपेस्ट ट्रेंच है with the depth of 11,033 metre, ये पैसिफिक ओशियन में पड़ता है। फिर हम बात करेंगे कुछ स्पेसिफिक फीचर्स अटलांटिक ओशन के बारे में। कुछ स्पेसिफिक फीचर की बात करेंगे अटलांटिक ओशन के बारे में, तो ये दूसरा लार्जेस्ट है, दूसरा लार्जेस्ट ये ओशन है। It has the longest coast line, इसका कोस्ट लाइन सबसे ज़्यादा है, पैसिफिक ओशन से भी ज़्यादा कोस्ट लाइन है इसका, क्योंकि ये आपको मैंने बताया ना कि ऊपर नॉर्थ अमेरिका, ऊपर नॉर्थ अमेरिका ऐसे है, नॉर्थ अमेरिका कनाडा, ठीक है, यूएसए कनाडा उसमें आता है। नीचे जो है आपका इस, इस तरफ ये आपका, उम, साउथ अमेरिका हो गया, मैं छोटा बना रहा हूँ। इधर आपका पूरा यूरोप है और इधर आपका फिर अफ्रीका है। इन दोनों के बीच में ऐसे बहता है, ठीक है, एस शेप में। तो कोस्टल जो है इसका एक्सपेंशन बहुत ज़्यादा है, कोस्ट सबसे ज़्यादा यही बनाता है। It has the longest coast line, it is the busiest ocean, क्योंकि यहाँ पे ट्रेड और कॉमर्स के मामले से बिजिएस्ट माना जाता है। बहुत सारी शिप इसमें रोज़ ट्रेवल करती हैं और बहुत सारा ट्रेड और कॉमर्स यहाँ से होता है, क्योंकि दो, दोनों कॉन्टिनेंट मतलब बहुत सारे कॉन्टिनेंट को जोड़ता है ये। Since its sea routes connect the two most industrialised regions, namely western Europe को ये north eastern United States of America से जोड़ता है, ठीक है। इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा बिजिएस्ट माना जाता है ट्रेड और कॉमर्स के मामले में। अटलांटिक ओशियन जो है इट इज़ स्टिल वाइडनिंग, अभी भी ये फैल रहा है। अब आता है एक ऐसा ओशियन जो कि एक देश के नाम पे है, हमारे देश के नाम पे, इंडियन ओशियन। इसके स्पेसिफिक फीचर की बात करें तो ओनली ओशियन जो है जिसको एक कंट्री के नाम पे रखा गया है, जो कि हमारा देश है, भारत, ठीक है। इंडियन ओशियन को इंडिया के नाम पे रखा गया है। It is the deepest than Atlantic Ocean, deeper है, ठीक है, अटलांटिक ओशन से गहरा है ये, अटलांटिक ओशन इससे कम गहरा है। Here the number of continental islands is more than that of volcanic island. Continental island कैसे होते हैं? मान लीजिए कि, हम्म, बहुत सारे ओशन में आइलैंड बन जाते हैं, ऐसे ओशियन है यहाँ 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 यहाँ, और बीच में कोई ऐसा पार्ट उठा हुआ है और ये पार्ट ऊपर आ गया ओशियन से, तो ये आइलैंड बन जाएगा इस तरीके से। सो यहाँ पे जो है कह सकते हैं कि it is deeper than Atlantic Ocean and here the number of continental islands is more than that of the volcanic island. आखिरी और सबसे छोटे ओशन की बात करें तो ये है Arctic Ocean. It is the smallest ocean, ठीक है, and lies within the Arctic Circle. ठीक बात है, स्मॉलेस्ट ओशन है और lies between, within the Arctic Circle. Arctic Circle कहाँ पे है? आर्कटिक सर्किल यहाँ पे है, यहीं पे ये समुंदर बहता है नॉर्थ पोल के पास। The North Pole lies in the middle of the Arctic Ocean and most of the part of ocean is frozen. बहुत सारा पार्ट इसका फ्रोजन है क्योंकि टेम्परेचर बहुत कम होता है, क्योंकि सन की किरणें जो है यहाँ पे स्लैंट पहुँचती हैं। बिल्कुल हम जानते हैं कि स्लैंट किरणें जो है इतनी ज़्यादा हीट नहीं देती हैं, इतनी ज़्यादा हॉटनेस नहीं होता है उसमें, इसीलिए मोस्ट ऑफ द पार्ट जो है वहाँ पे फ्रोजन है, आइसी है। एंड, uh, Hence it is least saline, salinity यहाँ पे कम है, and the shallowest among the all ocean, मतलब कि सैलो मतलब कि गहरान इसकी बहुत कम है, सैलोएस्ट ओशियन ये माना जाता है। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा, अ, जो रिलीफ फीचर्स होते हैं ओशियन बेसिन में, उनके बारे में बात करेंगे। पूरा पिक्चर आपको बताएगा कि कैसे जो है लैंड से ओशियन तो आपको दिखता है, ये पूरा ओशियन आपको ओशियन पानी पानी ही दिखेगा, लेकिन इसके अंदर की चीज़ें आपको नहीं दिखती हैं। तो वो आपको इस पिक्चर में समझाने की कोशिश की गई है, जिसमें continental shelf, continental slope, shelf break, continental rise, ये सारी बातें आपको बताई जाएंगी। ट्रेंच क्या होता है, सबमरीन रिज, तमाम चीज़ें मैं अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो जैसे आप समुंदर के किनारे जाते हो तो आप मान लो यहाँ पहुँच गए, आप सी बीच देखते हो, फिर उसके बाद आपको ओशियन ही ओशियन दिखता है। तो ये लैंड का एरिया है, ठीक है, लैंड का एरिया है। इसके बाद आपको समुंदर दिख गया तो आप सोचते हो कि हाँ पता नहीं अंदर क्या है क्या नहीं है, तो अब देख लो क्या है। तो समुद्र से जैसे देखोगे तो जो ये इनिशियल पार्ट आता है, इनिशियल पार्ट कुछ 700-800 मीटर के आसपास होता है, हाँ, ठीक है। ये जो है ये इसको बोलते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ। यहाँ पे इतनी जल्दी गहराई नहीं आती है, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ है। एक्चुअली ये लैंड का ही पार्ट होता है और समुंदर इसके ऊपर आया होता है, ठीक है। तो ये इतना गहरा नहीं होता है, लेकिन कुछ दूर आगे जाओगे तो अचानक से सडन ब्रेक आएगा, जिसे हम सेल्फ ब्रेक कहते हैं। इसको हमने कॉन्टिनेंटल शेल्फ कह दिया। इसके बाद अचानक से ये नीचे बहुत गहरा हो जाता है, जिसको हम सेल्फ ब्रेक कहते हैं। ये सेल्फ टूटा है यहाँ पे, काफ़ी यहाँ पे डीप, यहाँ पे अचानक से गहरा हो जाएगा, ठीक है। ये कुछ नीचे तक आएगा, फिर एक जगह जाके फिर ये सीधा होगा, ये सीधा होगा। इसको कहेंगे हम लोग, इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे कॉन्टिनेंटल राइज। यहाँ पे सेल्फ ब्रेक हुआ और इस पार्टिकुलर रीजन को हम बोलेंगे कॉन्टिनेंटल स्लोप। ये जो स्लोप इस तरीके से बन रहा है इसको कॉन्टिनेंटल स्लोप बोलेंगे। फिर यहाँ पे आके ये बराबर जैसा सीधी लाइन बना है तो इसको हम लोग कॉन्टिनेंटल राइज, कि मतलब गहरा नहीं हो रहा है, यहाँ पे राइज हुआ है कॉन्टिनेंटल राइज। फिर आगे जाके ये गिरेगा और बहुत गहरा हो जाएगा कहीं कहीं, इसे हम ट्रेंच कहते हैं। बहुत जहाँ पे गहरा हो जाता है वो ट्रेंच कहलाता है, ठीक है। और इसी के अलावा कुछ इस तरीके का ओशियन फ्लोर भी बनता है या फिर डीप सी प्लेन कहते हैं। ये बिल्कुल प्लेन की तरीके से होता है, यहाँ पे बहुत सारा जो है फीचर नहीं देखने को मिलेगा, तो ये डीप सी प्लेन कहलाएगा। लंबा एरिया होगा, अच्छा खासा एरिया होगा, डीप सी प्लेन कहलाएगा। कहीं कहीं क्या मिलेगा आपको, सी माउंट फॉर्मिंग आइलैंड भी मिलता है। अब समुंदर में माउंटेन भी है बहुत ज़्यादा। आप सोचते हो कि धरती पे ही माउंटेन है, जी नहीं, समुंदर में भी माउंटेन है। और इसी तरीके कोई माउंटेन ऊपर आ गया, ओशियन से भी ऊपर आ गया, माउंटेन की हाइट होती ही है, ऊपर आया हुआ है, तो उसे उस पर्टिकुलर जो आइलैंड बनेगा उसे हम सी माउंट फॉर्मिंग आइलैंड कहेंगे।
अगर कुछ ऐसा शेप मिलेगा, इस तरीके के शेप को, जिसमें, अ, ये माउंटेन जो है थोड़ा, अ, समुंदर के आसपास पहुँचा है बट ऊपरी सतह तक नहीं पहुँचा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये राइज हुआ है कॉन्टिनेंट का, लेकिन ये ऊपरी सतह तक नहीं पहुँच पाया है। तो इस तरीके की चीज़ को हम गुयोत कहते हैं, गयोत, ठीक है, क्या बोलेंगे, गुयोत। और ये पर्टिकुलर रीजन को हम लोग बोलेंगे सबमरीन रिज। तो इस तरीके से आप इसको थोड़ा समझने की कोशिश करो। इसमें सबसे important continental shelf, shelf break, continental slope, deep sea plain, ये सब होता है। इसके अलावा ये भी फीचर आपको याद रखना है। चलिए तो एक एक करके बात करेंगे क्या होता है ये, ठीक है, एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कॉन्टिनेंटल शेल्फ की। तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो होता है, it is the shallow submerged extension of the continent, ठीक है, ये कॉन्टिनेंट का ही एक्सटेंशन था। यहाँ पे पिक्चर में देखिए कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या है, कॉन्टिनेंट का ही एक्सपे-, अ, वो है, एक्सटेंशन है, बट यहाँ पे थोड़ा पानी आ गया है, ठीक है, समुंदर का पानी आ गया है। And it is called continental shelf. It extends to a depth of 100 fathometre, एक फैथोमीटर 1.8 मीटर के बराबर होता है। तो यहाँ पे 180 मीटर तक ये गहरा हो सकता है, 180 मीटर तक ये गहरा हो सकता है, ठीक है। लेकिन है ये, अ, किसका, ये कॉन्टिनेंट का ही पार्ट है, एक्सटेंशन है कॉन्टिनेंट का ही, इसीलिए इसको कॉन्टिनेंटल शेल्फ कहते हैं। 100 फैथोमीटर यानी कि 180 मीटर तक ये गहरा हो सकता है। एवरेज विड्थ जो होती है इसकी 70 किलोमीटर होती है, विड्थ इसकी चौड़ाई जो होती है वो 70 किलोमीटर होती है। और जैसे जैसे आप गहरा उतरते जाओगे एक डिग्री का स्लोप इस पे होता है। यहाँ पे जो है डिग्री का स्लोप देखोगे तो एक डिग्री का ये स्लोप बनाता रहता है, एक डिग्री का स्लोप ये जितना आगे जाओगे एक एक डिग्री का ये एवरेज स्लोप इसमें जो है एक डिग्री का मिलेगा। कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है कवर करता है लगभग 8.6% of the total area of ocean, ठीक है। कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है ओशियन का टोटल, टोटल जितने भी ओशियन है उनका 8.6% एरिया जो है कॉन्टिनेंटल शेल्फ कवर करता है। It extends over 13.3% of the Atlantic Ocean. अगर कॉन्टिनेंटल शेल्फ की बात करें तो पैसिफिक ओशियन में इतना ज़्यादा नहीं है, 5.7% ही है, और इंडियन ओशियन में ये और कम है, 4.2% है। एवरेज देखा जाए तो 8.6% ये एरिया को कवर करता है। In this region, continental shelf वाले रीजन में the mountain extend along the coast, thus the shelf is narrower, shelf narrow होता है। About 20% of the oil and gas are found here. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 20% के आसपास ऑयल एंड गैस के जो नेचुरल रिसोर्स हमारे पास मिलते हैं वो इसी रीजन में पाए जाते हैं। They also provide the richest fishing ground world में, क्योंकि ये इतना स्लोप इसका गहरा नहीं होता है तो फिशिंग बहुत ज़्यादा यहाँ पे होती है, फिशिंग बहुत ज़्यादा यहाँ पे होती है। Now will talk about continental slope. तो पिक्चर में देखो कॉन्टिनेंटल स्लोप ये वाले रीजन को कह रहे हैं, ये वाला जो रीजन है यहाँ पे स्लोप बना रहा है, इसको कॉन्टिनेंटल स्लोप। सेल्फ ब्रेक के बाद जो ये वाला रीजन है कॉन्टिनेंटल राइज के तक वाला, ये पूरा रीजन जो है इसको हम कॉन्टिनेंटल स्लोप कहते हैं। स्लोप बनाया हुआ है, यहाँ पे गहराई बढ़ती जाती है, एवरेज स्लोप दो से पाँच डिग्री तक हो जाता है। पहले वन डिग्री था, अब जो है एवरेज स्लोप दो से पाँच डिग्री तक हो सकता है। It extends seaward from the continental shelf, seaward side में ही है। क्यों? देख लो यहाँ पे सीवर्ड साइड, यहाँ पे सी की तरफ ही बढ़ रहा है, ऐसे तो नहीं बढ़ रहा ना, इधर ही बढ़ रहा है, तो सीवर्ड साइड में ही है। डेप्थ यहाँ पे 200 मीटर से लेकर 2000 मीटर तक की है, हो, हो सकती है गहरान दो किलोमीटर तक गहरा यहाँ पे हो सकता है 200 मीटर से। यहाँ पे देखोगे तो 200 मीटर आएगा, यहाँ पे जाओगे तो 2000 मीटर आ सकता है। तो इस तरीके से 200 से लेकर 2000 मीटर तक गहरा हो सकता है। एवरेज स्लोप यहाँ पे दो से पाँच डिग्री का आएगा। एवरेज स्लोप कितना आएगा? दो से पाँच डिग्री का आएगा। The boundary between shelf and slope is known as the shelf break. देख लीजिए ये वाला, the boundary between shelf and slope, ये बाउंड्री जो है इसको ब्रेक कहते हैं। यहीं से तो ये टूटा है, नीचे गया है, अचानक गिरा है, ठीक है। And slope is known as shelf break which is seaward edge with the an abrupt drop, अचानक ये टूटा हुआ है। They cover about 8.5% of the total ocean area. तो 8.5% जो है सेल्फ ने भी किया था और स्लोप ने भी किया, तो टोटल 17% एरिया हो गया ओशियन का, यही कवर करते हैं। फिर आता है कॉन्टिनेंटल राइज, अचानक से जो है ऐसे जाके होने के बाद फिर ऐसे टूटा, फिर इधर आया, फिर ऐसे हो जाता है। इस पर्टिकुलर रीजन को हम क्या बोलते हैं? Continental rise. It is an area at foot of the slope, यहाँ पे बिल्कुल इसके फुट पे ये एरिया है, ठीक है, ये स्लोप था मैंने बताया था, इसके फुट पे ये एरिया है। Slightly rising due to accumulation of debris, जो ये डेब्रिस काट के लाता है यहाँ पे, उम, इकट्ठा होता है तो ये राइज हो जाता है थोड़ा सा। ट्रांसपोर्टेड ओवर द स्लोप, ये डेब्रिस आता है। एवरेज स्लोप यहाँ पे 0.5 से 1 डिग्री काफ़ी कम होता है ये। ऑयल डिपॉजिट जो है यहाँ पे होते हैं, ऑयल डिपॉजिट यहाँ पे खूब देखने को मिलता है। फिर आता है डीप सी प्लेन, जो कि यहाँ पे आप देखो ये वाले प्लेन को हम लोग डीप सी प्लेन कहते हैं। गहरा काफ़ी 4 किलोमीटर 5 किलोमीटर गहरा होता है और पूरा एकदम प्लेन जैसा होता है, तो इसे हम कहते हैं एबिस्मल या फिर deep sea plain. So it is an under water vast and, uh, flat plain on the oceanic floor. Average depth जो होता है यहाँ पे 3000 मीटर से लेकर 6000 मीटर तक होता है, काफ़ी गहरा होता है ये, ठीक है। And it covers about 40% of the total oceanic area, तो 17 प्लस चालीस, अ, फिफ्टी सेवन परसेंट हो गया टोटल एरिया।
डीप सी प्लेन सबसे ज़्यादा एरिया कवर कर, कर रहा है, देख लो चालीस percent. Parts of abysmal plain are occupied by raised ridges. Ridges कुछ इस तरीके के स्ट्रक्चर होते हैं, या फिर सबमरीन जो कि डूबे हुए माउंटेन है, इसी डीप सी फ्लोर पे देखने को मिलेंगे। And by very deep trenches also, canyons भी होते हैं। डीप ट्रेंचेज मैंने बताया था कि अचानक से ऐसा कुछ ट्रेंच बन जाएगा, यहाँ पे देख लो, ठीक है, ये ट्रेंच बना ही है, ठीक है, डीप ट्रेंचेज भी होते हैं इनमें। तो ये बहुत सारा इसमें फीचर होता है। फिर आता है डीप ट्रेंचेज के बारे में स्पेसिफिक बात कर लेते हैं। तो डीप ट्रेंचेज क्या होते हैं, अचानक जो है गहरा मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा गहरा होता है कि, और ये बहुत गहरा चला जा सकता है। सो ट्रेंचेज आर नैरो, काफ़ी पतले होते हैं बट गहरे बहुत होते हैं। स्टीप साइड होते हैं, डिप्रेशन बहुत गहरे होते हैं, स्टीप साइड डिप्रेशन होते हैं। Trenches are formed when one plate of earth crust is subducted below the other. क्या होता है कि हम जानते हैं कि जो अर्थ का जो लिथोस्फीयर है जिसमें ओशियन और, अ, कॉन्टिनेंट दोनों आता है, वो किस पे टिका हुआ है, प्लेट्स पे टिका हुआ है। सात मेजर प्लेट्स हैं, कुछ माइनर प्लेट्स हैं, ये ज्योग्राफी में हमने शुरू में ही पढ़ लिया था, ठीक है। तो ये प्लेट मूव करते रहते हैं, तो मूव करते करते अब ऐसा हो सकता है कि एक प्लेट जो है दूसरे प्लेट के अंदर घुस गया कुछ इस तरीके से, ठीक है, एक प्लेट दूसरे प्लेट के सबडक्ट हो गया, उसके अंदर जा रहा है ऐसे, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एक गहरा ट्रेंच बन जाएगा, इस तरीके से होता है। मैरियाना ट्रेंच जो है, जिसे हम चैलेंजर डीप, डीप भी कहते हैं, which is deepest point in the world, situated in the north west Pacific Ocean. कहाँ पे ये? North west Pacific Ocean near Philippines के पास पड़ता है। ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर जो है ये गहरा है, या फिर ग्यारह किलोमीटर कह सकते हैं प्रिसाइजली। चलिए अब बात करेंगे हम ओशियानिक रीजेस की। तो ओशियानिक रीजेस मैंने यहाँ पे पिक्चर में दिखाया था, ये जो है यहाँ पे नहीं दिया गया है, खैर ये सबमरीन रीज, ये रीज, ये रीज कह जाएँगे, रीज है, ये माउंटेन है, ये गियोट है, तो ये रीजेस हैं, ठीक है, छोटे छोटे ऐसे इस तरीके के स्ट्रक्चर बने होंगे ओशियानिक रीज, जिसे हम सबमरीन रिज भी कहते हैं। So oceanic ridge are formed by the volcanic activity. Volcano कोई फटा और इस तरीके से वो क्या होता है, क्रेटर बना देता है और उसके फिर डिपॉजिट आने लगता है, तो इस तरीके से स्ट्रक्चर बन जाता है जिसे हम रिज कहते हैं। वोल्केनिक एक्टिविटी से बनता है along, along the divergent boundary of the plate. जब दो प्लेट, हम जानते हैं कि अर्थ का जो है लिथोस्फीयर प्लेट्स पे टिका हुआ है और वो जो प्लेट मूव करते हैं उसमें डाइवर्जेंट बाउंड्री भी बनता है, मतलब एक प्लेट दूसरे प्लेट से दूर जाता है, तो उस समय वोल्केनिक एक्टिविटी बाहर आती है और ऐसे फट के ज्वालामुखी ऐसे जमा होता है और ये बन जाता है।
It is a thousand kilometre long, एक हज़ार किलोमीटर लंबा, hundred kilometre wide mountain range है ओशियानिक फ्लोर पे। ठीक है, देख लीजिए एक हज़ार किलोमीटर, थाउजेंड किलोमीटर लंबा है और थाउजेंड किलोमीटर लंबा है और ये जो चौड़ाई है इसकी ये हंड्रेड किलोमीटर के आसपास है, तो काफ़ी लंबा चौड़ा ये एरिया है। Their summits may rise above the sea, और सी पे जब आते हैं इनके समिट, जब शिखर इसके सी के ऊपर आ जाते हैं तो ये आइलैंड बन जाते हैं। जैसे कि एजोर्स आइलैंड ऑफ आइसलैंड एक अच्छा उसका एग्जाम्पल है। Azores island of Iceland volcanic activity sea के कारण बने रिज का एक एग्जाम्पल है। अब हम देखेंगे sea mounts and guyots. Sea mounts क्या होते हैं? जब ऊपर आ जाए सी फ्लोर के ऊपर माउंटेन राइज कर जाए। So a ridge rising more than one thousand metre above the oceanic floor. Oceanic floor मतलब कि यहाँ पे देखो ये ओशियानिक फ्लोर हुआ आपका, ये क्या है? ओशियानिक फ्लोर, फ्लोर है, ओशियानिक फ्लोर है। इससे एक किलोमीटर या फिर एक हज़ार मीटर तक ऊपर अगर आ जाए कोई भी रिज तो उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलेंगे sea mount. Flat topped sea mounts are called guyots. जिनके फ्लैट टॉप होंगे उन्हें हम क्या बोलेंगे? गुयोत बोलेंगे। अब हम बात कर लेते हैं सबमरीन कैनियन्स के बारे में। तो अब हम बात करेंगे सबमरीन कैनियन्स की। तो सबमरीन कैनियन्स जो होते हैं they are deep gorges. Gorges क्या होते हैं? वैली से थोड़े अलग होते हैं, इस तरीके से बनते हैं गॉर्जेस। तो कैनियन्स कुछ नहीं होते हैं, वो ओशन के अंदर जो होते हैं डीप गॉर्जेस होते हैं on the ocean floor and are restricted to the continental shelves, slope and rise. इसी रीजन में ये पाए जाते हैं, कॉन्टिनेंटल शेल्फ्स, स्लोप्स और राइज वाले रीजन में, यानी कि ये वाले रीजन में ये पाए जाते हैं। कौन से वाले? जो ये वाला रीजन है, ये पूरा रीजन में ये पाए जाते हैं। ठीक है। Many submarine canyons are found along the mouths of major rivers, जैसे कि हडसन कैनियन है, ये हडसन नदी के माउथ पे बनता है। अब हम बात करेंगे कोरल रीफ्स की। कोरल रीफ्स जो है they are form due to the accumulation and compaction of a skeleton of lime secreting organism. एक लाइम सेक्रेटिंग ऑर्गेनिज्म होता है, उनके स्केलेटन का एक्युमुलेशन ही है ये compaction of skeleton of lime secreting organism known as coral polyps. Coral polyps से बनता है कोरल रीफ। ये पहाड़ जैसा बन जाता है। ग्रेट बैरियर रीफ जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा कोरल रीफ है। So corals are found mainly in the tropical oceans. Tropic region में जो oceans बहते हैं ट्रॉपिकल ओशन कहलाते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि ये जीरो डिग्री इक्वेटर है, यहाँ से साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और साढ़े तेईस डिग्री साउथ में आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है। इस पार्टिकुलर रीजन में जो oceans बहते हैं उन्हीं oceans में कोरल्स पाए जाते हैं।
Because they require high mean annual temperature, जो कि जिनका रेंज, इनको टेम्परेचर का रेंज चाहिए 20 से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस के बीच में। So corals do not live in deeper waters, ये बहुत गहरे वाटर में नहीं रहते हैं due to lack of sufficient sunlight and ocean. इनको क्या है, सर्वाइवल के लिए सफिशिएंट सनलाइट चाहिए और ऑक्सीजन भी चाहिए, इसलिए बहुत गहरे नहीं रहते हैं। Coral reefs are formed mainly along the western coast. Western coast जो होता है, एक कॉन्टिनेंट कुछ इस प्रकार से है, इसका ये ईस्टर्न कोस्ट है और इसका वेस्टर्न कोस्ट है। हमेशा याद रखिएगा ये वाले रीजन में पाए जाते हैं, वेस्टर्न कोस्ट में पाए जाते हैं, क्योंकि ये रीजन थोड़ा सा गर्म होता है। कोरल ब्लीचिंग क्या है? So when coral are stressed by changes in condition such as temperature, temperature में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो गई, बहुत कमी आ गई, लाइट में दिक्कत आ गई, या फिर न्यूट्रिएंट्स उनको नहीं मिल रहा है, they expel the symbiotic algae living in their tissues causing them to turn completely white. और इस वाइट होने की फिनोमेना को हम कोरल ब्लीचिंग कहते हैं। बात समझिएगा, कोरल ब्लीचिंग क्या है? When corals are stressed by changes in conditions such as temperature बदल रहा है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, लाइट ज़्यादा पड़ रहा है, कम पड़ रहा है, जो भी है, या फिर न्यूट्रिएंट्स न्यूट्रिएंट्स उनको नहीं मिल रहे हैं, तो वो क्या करते हैं, they expel, expel the symbiotic algae. Symbiotic algae इनके साथ चिपके होते हैं, उनको एक्सपेल करते हैं living in the tissue, causing them to turn completely white. This phenomenon is known as coral bleaching. और ये खतरनाक है कोरल के लाइफ के लिए। यहाँ पे दोस्तों हमारा जो ओशियन का कुछ पार्ट कवर हुआ। अब हम बात करेंगे ओशियानिक सैलिनिटी की। ओशियानिक सैलिनिटी की बात करेंगे। सो सैलिनिटी कुछ नहीं है, total amount of solid material in gram contained in one K G of one K G of sea water and in express in parts per thousand PPT में। ठीक है, कुछ नहीं है, सॉल्ट की प्रेजेंस होती है पानी में। So salinity is defined as the total amount of solid material in grams contained in 1 kg of sea water and is expressed as part per thousand. PPT में ये एक्सप्रेस किया जाता है। अगर पीपीटी एवरेज समुद्र का देखा जाए तो 34-35 के आसपास पीपीटी पर 1 केजी ये पड़ता है। So the oceanic salinity not only affects the marine organism and plant community but also affect the physical property of ocean such as temperature. Oceanic temperature को भी अफेक्ट करता है, प्रेशर को भी अफेक्ट करता है, डेंसिटी, डेंसिटी जितना ज़्यादा सेलाइन होगा उतना ही ज़्यादा डेंस होगा, हेंस जो है ठीक है डेंसिटी पे भी असर पड़ता है, वेव्स और करंट्स पे भी ये असर पड़ता है सैलिनिटी का। तो एक बड़ी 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 सी बहुत बड़ी एस्पेक्ट होती है ओशियानिक लाइफ की सैलिनिटी। एवरेज सैलिनिटी की बात करें of the ocean is 35 part per thousand, जैसा कि मैंने एक्सप्लेन किया था कि एवरेज सैलिनिटी इतनी ही है, कहीं कहीं बहुत ज़्यादा है, 300 से भी ज़्यादा है, कहीं कहीं कम भी है।
The factors controlling salinity are temperature, of course. जितना ज़्यादा टेम्परेचर किसी रीजन में होगा उतना ही ज़्यादा सैलिन वहाँ का वाटर होगा, याद रखिएगा। इवेपोरेशन, किसी जगह पे अगर इवेपोरेशन ज़्यादा होता हो रहा है, इवेपोरेशन मतलब कि 100 डिग्री सेल्सियस से नीचे भी वाटर जो है मोलिक्यूल उसके मूव करते हैं, जिसके वजह से वाटर का लेवल कम होता है, इवेपोरेट होता है, ठीक है। इस वजह से भी जो है अगर पानी ही निकल जाएगा तो बचेगा क्या, नमक का मात्रा ज़्यादा बचेगा, तो इवेपोरेशन पे भी डिपेंड करता है। रेनफॉल, जितना ज़्यादा रेनफॉल होगा उतना ही जो है सैलिनिटी ज़्यादा होगी। Rainfall and influx of river, होता क्या है कि रेनफॉल जब होता है धरती पर तो धरती से रन ऑफ करके वो आता है, नदियों का पानी में मिलता है और नदियाँ फाइनली आके ओशन में मिलती हैं। तो नदियाँ साथ साथ में जो, जो सॉइल की जो सॉइल की जो नमक है, सैलिनिटी है, उसको बहा के लाके मिला देता है, ठीक है, ओशियन में। तो इस वजह से कह सकते हैं कि रेनफॉल ज़्यादा होगा या फिर इन्फ्लक्स ऑफ रिवर बढ़ेगा तो क्या होगा, सैलिनिटी भी बढ़ेगी। एवरेज सैलिनिटी जो होती है in southern hemisphere is more than northern hemisphere, ठीक है। साउदर्न हेमिस्फीयर की सैलिनिटी ज़्यादा है एवरेज सैलिनिटी की बात करें नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के कंपैरिजन में। एक फैक्ट है, ये हो गया आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, जीरो डिग्री लैटिट्यूड ये हो गया, और इधर हो गया आपका साउदर्न हेमिस्फीयर। तो साउदर्न हेमिस्फीयर का जो सैलिनिटी है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से ज़्यादा है। आइसोहेलिन्स जो है, isohalines represent the salinity distribution on the surface of sea, ठीक है। आइसोहेलिन्स क्या है, isohalines represent the salinity distribution on the surface of sea. These are the lines joining places having an equal degree of salinity. Isohalines क्या है, देखिए समुंदर में बहुत सारे ऐसे जगह हैं, जैसे ये हो गया, ये हो गया, इस तरीके से हो गया। तो आइसोहेलिन लाइन क्या है, ये जो समुंदर के जो इक्वल सैलिनिटी वाले जगह है इसको ये जोड़ता है, इसको ये जोड़ता है, ठीक है। So isohalines represent the salinity distribution on the surface of the sea. These are the lines joining places having an equal degree of salinity. The main source of salinity is dissolution of rock of oceanic crust, जिसमें बहुत सारा सॉल्ट होता है, बहुत सारा सॉल्ट होता है। सॉल्ट के वजह से ही जो है सैलिनिटी फैलती है। <clears throat> So salinity on an average decreases from the equator to poles. जैसे जैसे आप इक्वेटर से पोल की तरफ बढ़ोगे तो पोलर रीजन में सैलिनिटी बहुत होती है, इसी बहुत कम होती है, इसीलिए आर्कटिक ओशन जो है सबसे कम सैलिन ओशन है माना जाता है। पोलर रीजन में सैलिनिटी ज़्यादा होती है क्योंकि हीट ज़्यादा होता है, इवेपोरेशन ज़्यादा होता है। तो ये एक फैक्ट है। The highest salinity is recorded near the tropics rather than the equator because of heavy precipitation in equatorial region. ये भी एक फैक्ट है कि इक्वेटोरियल रीजन में कम सैलिनिटी है, हाईएस्ट सैलिनिटी जो है वो आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ट्रॉपिक्स ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के आसपास पड़ता है, क्योंकि जो इक्वेटर, जो हेवी प्रेसिपिटेशन होता है इक्वेटोरियल रीजन में, ठीक है, वो उसको थोड़ा सा कम सेलिन बनाता है। अब देखते हैं most saline water bodies. Most saline water bodies कौन-कौन सी हो सकती है। लेक असाल, ये जिबूती में ये लेक पड़ता है। यहाँ पे जो सैलिनिटी का परसेंटेज है वो 34.8% है। डेड सी सबसे ज़्यादा है, याद रखिएगा, लेक असाल में, जो कि जिबूती में पड़ता है, 34.8% यहाँ पे, अ, जो है सैलिनिटी है। डेड सी की बात करें तो वेस्ट एशिया में पड़ता है, डेड सी वेस्ट एशिया में पड़ता है, और यहाँ पे सैलिनिटी का जो परसेंटेज कॉम्पोजिशन है वो 33.7% है। ग्रेट सॉल्ट लेक यूएसए में पड़ता है और यहाँ पे सैलिनिटी का जो परसेंटेज कॉम्पोजिशन है वो 32% है। लेक वन, लेक वन जो है तुर्की में पड़ता है, यहाँ पे सैलिनिटी 23% है। अब हम बात करेंगे movements of oceanic water waves की। ठीक है, तो बात करेंगे movements of oceanic water waves की। तो वेव्स क्या होते हैं? वेव्स कुछ नहीं होते हैं, waves are the oscillatory movements in the water mainly produced by winds. ठीक है, वेव्स क्या होते हैं? जैसे कि समुंदर है, ये पूरा समुंदर का पानी है, इस पानी में इस तरीके का वेव कब बनता है? जब हवा इस ऊपरी सतह पे बहती है तो ये कोशिश करती है कि <clears throat> पानी को भी ये साथ साथ ले जाए, तो ये पानी कुछ दूर तक आगे जाता है, फिर ये गिर जाता है, फिर ऊपर जाता है, फिर ऐसे वेव बनता रहता है। So waves are oscillatory movement, oscillation इस तरीके का बनता रहता है। In water mainly produced by winds, manifested by an alternate rise and fall of the sea water. एक राइज एक फॉल, एक राइज एक फॉल, इस तरीके से चलता रहता है। The waves are important agents of erosion in the coastal regions, क्योंकि जब आप देखते हो तो कोस्टल रीजन में आपको वेराइटी ऑफ फीचर्स देखने को मिलता है। क्या मिलता है? बीच देखने को मिलता है। वो बीच कैसे बना है? वो जो वेव आई हैं वो पहाड़ों को हिट किया है, हिट करके उसको वापस जब गई हैं तो जो ब्रोकन पार्ट है उसको डिपॉजिट करते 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 बीच बना दिया। ठीक है, so the waves are important. इसके अलावा, इसके अलावा और भी चीज़ें बनती हैं। The waves are important agents of erosion in the coastal regions where they carve out various landform like caves बना देती हैं। कोई पहाड़ है उसको इतना हिट किया कि केव बनाते बनाते पहाड़ में गुफा बना देगी। समुद्र किनारे कोई पहाड़ है उसको हिट करते करते गुफा बना देगी उसको। इसके अलावा बेज बना देती है, बे ऑफ बंगाल जैसे कि, ठीक है, गल्फ, बे ऑफ खंबात है, गल्फ्स बन जाते हैं, खंबात की खाड़ी, खाड़ी भी बनाता है, ये केव्स बनते हैं, या फिर क्लिफ्स भी बनता है। क्लिफ्स क्या होता है कि पहाड़ को तोड़ते तोड़ते इतना तोड़ देता है कि ऊपरी परत जो है बस बच जाता है, ये पा-, काफ़ी पत-, पतला हो जाता है, इसे क्लिफ कहते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारे फीचर्स ये बनाता है वेव्स।
तो अगला पॉइंट कहता है कि सिस्मिक वेव्स या फिर जिसे हम सुनामीज कहते हैं, they are waves caused by earthquake और वोल्केनिक इरप्शन एट सी बॉटम। तो एक आपको डेट याद दिलाना चाहता हूँ, 26 दिसंबर 2004। इस दिन को एक बहुत बड़ी सुनामी आई थी। सुनामी आने का जो इसने भारत को भी मतलब बहुत इम्पैक्ट किया था। सुनामी आने का मेन कारण क्या होता है? सुनामी आने का मेन कारण होता है जब दो प्लेट, दो प्लेट जो है, दो plate due to volcanic activity या फिर अर्थक्वेक अचानक एक प्लेट नीचे चला जाए, ठीक है, या फिर दो प्लेट एक दूसरे दूर चला जाए। यही हुआ था सुमात्रा के पास, एक प्लेट दूर चला गया, दूसरा प्लेट वहीं पे था, तो बीच में गड्ढा बन गया। अचानक से पानी पूरा जो है ओशन का पानी इसमें भरा, फिर ये प्लेट्स वापस आके जुड़े जैसे, तो फिर पानी ये बहुत तेज़ी से वेव बन के निकला, बहुत ऊंची वेव थी, और जब ये हिट किया बहुत सारे देश में बहुत सारी तबाही फैलाया इसने। So tsunamis is also called as the harbour wave and can be quite dangerous, बहुत डेंजरस ये होता है। The tsunamis which hit the coast in South East Asia 26 दिसंबर 2004 को, ये डेट मैं बता रहा था आपको, it caused very heavy damage in that region. So tsunamis in Indonesian islands of Sulawesi, Java, Sumatra 2018 में भी आया था, जिसने बहुत सारे लोगों को किल कर दिया था, लार्ज नंबर ऑफ पीपल इसमें मारे गए थे। तो सुनामी अपने आप एक वेव में एक वेव मूवमेंट है जो कि अर्थक्वेक या फिर वोल्केनिक एक्टिविटी होने की वजह से होता है और बहुत सारा जान माल का ये क्षति पहुंचाता है। अब हम बात करेंगे ओशियन करेंट्स की। So an ocean current is a continuous directed movement of ocean water. An ocean current is a continuous directed movement of ocean water generated by forces acting upon it. क्या है? An ocean current is a continuous directed, uh, movement of ocean water generated by a forces, by the forces acting upon it, such as breaking waves, winds, Coriolis effect, temperature and salinity difference, and tides caused by the gravitation pull of moon and sun. ठीक है, तो ओशियन करंट क्या होते हैं? लगातार एक फ्लो की तरीके से कंटिन्यूअसली ये मूवमेंट होता रहता है ओशियन वाटर का। फोर्स क्या-क्या होते हैं इस पे? एक तो खुद विंड होता है, विंड जैसे जैसे ये सतह है, मान लो इसके ऊपर इधर से विंड आ रही है तो ओशियन वेव जो है बनते हुए ये करंट की तरीके से ये मूव होगा, लगातार पानी बहेगा इस तरफ। इसके अलावा कोरियोलिस इफेक्ट क्या होता है, जो अर्थ अपने रोटेशन पे घूमती है वेस्ट टू ईस्ट, तो इसके वजह से भी जो है विंड का डायरेक्शन चेंज होता है। हेंस विंड का डायरेक्शन चेंज होता है तो पानी का भी डायरेक्शन चेंज करेगा वो।
टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से होता है, ठीक है, सैलिनिटी की वजह से होता है, टेम्परेचर के वजह से भी ग्रेडियंट बनता है और सैलिनिटी की वजह से भी ग्रेडियंट बनता है और पानी ओशियन करंट जो है मूव करती हैं। ऑल्सो टाइड्स जो होती हैं, जो कि, अ, gravitation pull of, uh, gravitational pull जो कि अर्थ पे लगता है मून और सन का, इसके वजह से भी ओशियन करंट पे असर पड़ता है। So ocean currents circulate in clockwise direction in the northern hemisphere. ये जीरो डिग्री इक्वेटर हो गया, ये ऊपर वाला पोर्शन हो गया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और नीचे वाला पोर्शन हो गया साउदर्न हेमिस्फीयर। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में बात करें तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे बहता है, ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे बहता है। और वही अगर बात करें साउदर्न हेमिस्फीयर में तो ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बहता है and it is due to the, due to the Coriolis effect. Ocean currents are of two types, ठीक है, ओशियन करंट्स जो हैं ये दो तरीके के होते हैं। ओशियन करंट्स जो हैं they are of two types, एक होता है वार्म करंट और दूसरा होता है cold current. Ocean currents are of two types, ठीक है, ओशियन करंट्स दो तरीके के होते हैं, वार्म करंट होता है और कोल्ड करंट होता है। वार्म करंट ऐसा करंट होता है जो कि गर्म नेचर में होता है और ये मेनली जो है the ocean current flowing from lower latitude to higher latitude are called warm current. ये कैसे बहेगा? ये जीरो डिग्री लैटिट्यूड हो गया, लोएस्ट लैटिट्यूड है ये, यहाँ से ऊपर ऊपर जाओगे तो ये हायर लैटिट्यूड होता जाता है, ये वाला जो है पोर्शन हाईएस्ट लैटिट्यूड होगा। इस तरीके से नीचे भी ये वाले पोर्शन जो होंगे, ये वाले लैटिट्यूड जो है हायर लैटिट्यूड कहे जाएँगे। तो हमेशा याद रखिएगा जो वार्म करंट होता है लोअर लैटिट्यूड से हायर लैटिट्यूड की तरफ से बहता है, लोअर लैटिट्यूड से हायर लैटिट्यूड की तरफ बहता है, ये वार्म करंट कहलाता है। कोल्ड करंट हमेशा याद रखिएगा ऐसा ओशियन करंट होता है जो कि हायर लैटिट्यूड से लोअर लैटिट्यूड की तरफ बहता है और इसे हम कोल्ड करंट कहते हैं। बस इतना ही डिफरेंस है। वार्म करंट वो करंट होता है ओशियन करंट जो कि लोअर लैटिट्यूड से हायर लैटिट्यूड की तरफ बहता है। वही अगर बात करें कोल्ड करंट की तो ये हायर लैटिट्यूड से लोअर लैटिट्यूड की तरफ ये बहना शुरू करता है, बहता है। अब हम बात करेंगे currents of Pacific and Atlantic oceans. अब हम बात करेंगे currents of Pacific and Atlantic ocean की। तो यहाँ पे है नॉर्थ पैसिफिक ओशियन, यहाँ पे बहुत सारे ओशियानिक, अ, करंट बहते हैं, ठीक है, धाराएँ बहती हैं जिसमें कुछ कोल्ड हैं कुछ वार्म हैं। तो नॉर्थ पैसिफिक ओशियन आप समझ लो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर वाला बहुत सारा पार्ट है इसमें। तो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट ये जो है एक वार्म करंट है। कुरोसियो करंट जो है अगेन एक वार्म करंट है, ठीक है, दो करंट इसमें वार्म करंट है और इनसे सवाल बनता है, इसलिए थोड़ा याद करने की कोशिश करेंगे। नॉर्थ पैसिफिक ओशियन में नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट एक वार्म करंट है, कुरोसियो करंट एक वार्म करंट है। इसके अलावा, अलावा ओयासियो करंट कोल्ड करंट है, ओयासियो करंट कोल्ड करंट है।
ओखोत्स्क, ओखोत्स्क करंट एक कोल्ड करंट है और कैलिफोर्नियन करंट भी एक कोल्ड करंट है, ठीक है। नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट जो है एक वार्म करंट है। कुरोसियो करंट एक वार्म करंट है। ओयासियो करंट एक कोल्ड करंट है। ओखोत्स्क करंट एक कोल्ड करंट है और कैलिफोर्नियन करंट एक कोल्ड करंट है, ठीक है। अब हम बात करेंगे साउथ पैसिफिक ओशियन में। साउथ पैसिफिक ओशियन में बात करेंगे तो साउथ पैसिफिक ओशियन की बात करें तो ईस्ट ऑस्ट्रेलियन या फिर ग्रेट बैरियर करंट जो है साउथ पैसिफिक ओशियन में ईस्ट ऑस्ट्रेलियन या फिर ग्रेट बैरियर करंट जो है एक वार्म ओशियन करंट है। साउथ इक्वेटोरियल करंट वार्म करंट है, यानी कि दोनों जो है नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट और साउथ इक्वेटोरियल करंट दोनों जो है वार्म करंट है। काउंटर इक्वेटोरियल करंट भी वार्म करंट है। तो जहाँ भी पे भी इक्वेटोरियल करंट लग जाए वो वार्म होगा, एक ट्रिक आपको याद करने के लिए। इसके अलावा जब बात करें हम पेरुवियन करंट की या फिर हमबोल्ट करंट की, पेरुवियन करंट और हमबोल्ट करंट की बात करें तो ये दोनों करंट कोल्ड करंट है। पेरुवियन करंट और हमबोल्ट करंट दोनों करंट कोल्ड करंट है, ठीक है। वही हम बात करें वेस्ट विंड ड्रिफ्ट करंट की तो ये भी एक कोल्ड करंट है। वेस्ट विंड ड्रिफ्ट करंट की बात करें तो ये भी एक कोल्ड करंट है। अब हम आते हैं बहुत सारे करंट अटलांटिक ओशन में बहते हैं उनके बारे में। नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट जो होगा वो वार्म करंट होगा। फ्लोरिडा, अ, करंट जो है ये भी वार्म करंट है। एंटिलीज, एंटिलीज करंट जो है ये वार्म करंट है। केनी करंट जो है ये भी वार्म करंट है। गल्फ स्ट्रीम ये बार बार पूछा जाता है, ये भी एक वार्म करंट है। गल्फ स्ट्रीम जो है ये भी एक वार्म करंट है। नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट करंट जो है ये एक वार्म करंट है। लेब्राडोर करंट जो है कोल्ड करंट है। इसके अलावा इरमिंगर या फिर ग्रीनलैंड करंट जो है ये भी एक कोल्ड करंट है। इसके अलावा कैनरीज करंट भी कोल्ड करंट है, कैनरीज करंट भी कोल्ड करंट है। अब हम आ जाएंगे, देखेंगे साउथ अटलांटिक ओशियन में करंट जो बहते हैं, इसमें साउथ इक्वेटोरियल करंट जो है वार्म करंट है। ब्राजीलियन करंट जो है इसमें वार्म करंट है। फॉकलैंड बार बार पूछता है, फॉकलैंड जो है कोल्ड करंट है। वेनेजुएला करंट भी एक कोल्ड करंट है। वेस्ट विंड ड्रिफ्ट जो है ये कोल्ड करंट है। और गिनिया, गिनिया करंट भी एक कोल्ड करंट है। इस तरीके से करंट्स को आप थोड़ा सा बार बार याद करने की कोशिश करेंगे, एक चार्ट बना के अपने टेबल पे या फिर कहीं भी अपने स्टडी टेबल के आसपास चिपका लेंगे ताकि आपको नज़र पड़े तो याद हो जाए, क्योंकि ऐसे याद करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
अब हम बात करेंगे हमारे जो देश के नाम पे जिस ओशियन का नाम पड़ा है, इंडियन ओशियन का, उसके बारे में, क्योंकि चूंकि हम लोग इंडिया में रहते हैं तो इसके बारे में थोड़ा और डिटेल में जाना, जानना ज़्यादा ज़रूरी है। सो द एशियाटिक मानसून जो है, एशियाटिक मानसून जो कि भारत में आता है, it influence the currents of monsoon. क्या होता है monsoon? Sudden reversal of wind pattern को हम मानसून कह देते हैं, ठीक है। Sudden change in the wind pattern को हम लोग मानसून कहते हैं। रिवर्सल ऑफ विंड पैटर्न होता है इसमें। So the Asiatic monsoon influences the currents of North Indian Ocean, while the currents of South Indian Ocean are influenced by the atmospheric anticyclonic circulation. दो बातें हैं, जो एशियाटिक मानसून जो है ये इन्फ्लुएंस करता है current of North Indian Ocean, while जो current of South Indian Ocean है ये इन्फ्लुएंस होते हैं किसके द्वारा? एटमॉस्फेरिक एंटीसाइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से। इक्वेटोरियल करंट की बात करें तो this current, this current flows from east to west. Equatorial current की बात करें तो this current flows from east to west and upon reaching the east coast of Africa a good portion turns southward, crosses the equator and becomes the Mozambique current. जो इक्वेटोरियल करंट है, इक्वेटोरियल करंट जो है वो करंट फ्लो करता है ईस्ट से वेस्ट, ईस्ट से वेस्ट की तरफ बहता है इनिशियली, एंड उसके बाद जब ये ईस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका पहुंचता है, ईस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका पहुंचता है तो ईस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका पहुंचने के बाद बहुत सारा पोर्शन जो है साउथवर्ड क्रॉस कर, क्रॉस, साउथवर्ड क्रॉस करता है इक्वेटर को, एंड मोजाम्बिक जो है करंट बन जाता है, मोजाम्बिक करंट बन जाता है। सो मोजाम्बिक करंट के बारे में बात करेंगे। It flows south along the east coast of Africa near the equator to about 35 degree south where it becomes Agulhas stream. तो ये भी पूछ लेता है कि अगुल्हास स्ट्रीम कहाँ पे बहता है, ठीक है। तो आपको आंसर क्या होगा? इंडियन ओशियन में। अब हम बात करेंगे अगुल्हास की। अगुल्हास स्ट्रीम जो है it flows westward, westward along the south west of Madagascar and join the Mozambique current along the East African coast. इसके बाद बात करें अगर नॉर्थ ईस्ट मानसून ड्रिफ्ट की, तो ये मानसून ड्रिफ्ट है, यानी कि विंड का नॉर्थ ईस्ट बहता है, बाद में वो साउथ वेस्ट की तरफ से मुड़ जाता है, इसे हम ड्रिफ्ट कहते हैं, नॉर्थ ईस्ट मानसून ड्रिफ्ट कहेंगे। So it flows along the coast of Indian India during the winter, ये विंटर के समय में बहता है ये। एंड साउथ वेस्ट मानसून जो है ये समर में बहता है, जो कि बारिश भारत में लेके आता है।
इंडिया के कोस्ट पे बहता है समर में। सोमालिया करंट जो है, Somalia current it is an ocean boundary current that runs along the coast of Somalia and Oman. Somalia और ओमान के कोस्ट में ये बहता है और ये बाउंड्री बनाता है दोनों के लिए in the western Indian Ocean. It is similar to the Gulf Stream in the Atlantic Ocean. Features उसी के जैसे हैं, गल्फ स्ट्रीम जो बहता है अटलांटिक ओशन में उसी के जैसे इसके फीचर्स मिलते जुलते हैं। इसके बाद आता है West Australian current. West Australian current जो है फ्लो करता है along the west coast of Australia, pole से लेकर इक्वेटर तक, poles of equator, from pole से लेकर इक्वेटर तक ये ट्रैवल करता है। And there is no counter equatorial current in the <coughs> sorry Indian Ocean, only the monsoonal current which are changing its direction with respect to the seasons. अब हम बात करेंगे टाइड्स के बारे में। तो बेसिकली टाइड्स जो है वो अर्थ पे मून और सन के जो ग्रेविटेशनल पुल और फोर्स की जो लगता है उसकी वजह से ये क्रिएट होता है tide. So the periodic rise and fall of sea level, जो पीरियोडिक राइज हो जाता है फिर फॉल होता है, वो जो सी, सी लेवल का राइज एंड फॉल है as a result of gravitational force between the earth, moon and sun is called tide, is called tide. The time interval between two tides is 12 hours 26 minute. ये एक एमसीक्यू के तरीके से पूछा जा सकता है। The time interval between two tides is 12 hours 26 minutes, ठीक है। एंड, uh, दो तरीके के टाइड्स होते हैं, स्प्रिंग टाइड और neap tide, spring tide and neap tide. So when the earth, the moon and the sun are in a straight line, when the earth, moon and the sun are in a straight line, the sun assists the gravitational pull of moon, ठीक है, creating a condition of higher tides and lower tides known as spring tide, ठीक है। और वही अगर नीप टाइड की बात करें तो इस केस में हमने क्या देखा था, सन, ठीक है, सन होगा, अ, अर्थ होगा, अर्थ होगा, मून होगा और सन होगा, एक लाइन में आ जाएँगे। तो मून तो ग्रेविटेशनल पुल लगा ही रहा है, इसको असिस्ट करने लगता है पीछे से सन। तो इस तरीके से जो एक हाई और लो टाइड आता है उसे हम स्प्रिंग टाइड कहते हैं। वही अगर बात करें नीप टाइड की, तो नीप टाइड में क्या होता है, sun and moon right angle में होते हैं अर्थ के। सन एंड मून जो होते हैं राइट एंगल पे होते हैं, सन और moon, sorry सन एंड मून जो होते हैं अर्थ के राइट एंगल पे होते हैं। इस तरीके के से जो, इस तरीके से जो टाइड आती है उसे हम नीप टाइड कहते हैं। तो when sun and moon are at right angle to the earth, the sun part partially reduces the gravitational pull of moon, producing lower, lower high tides typical of neap tides. ठीक है, तो यहाँ पे असिस्ट नहीं कर पाता सन जो है मून को। कैसे करेगा आप देखो, ये सन है, ये मून है, यहाँ अर्थ है। ठीक है, तो ये मून, मून पुल ऐसे कर रहा है, अर्थ के ऊपर पुल ऐसे लगा रहा है और सन इसके ऊपर ऐसे लगा रहा है, तो असिस्ट थोड़ी कर रहा है इसको, तो डिस्ट्रैक्ट कर रहा है ये। तो इस तरीके से जो है बिना सपोर्ट के जो मून का जो ग्रेविटेशनल पुल होता है अर्थ पे, उसे नीप टाइड कहते हैं, जिसमें राइट एंगल में होते हैं सन और मून अर्थ के। अब अगला टॉपिक हमारा कॉन्टिनेंट होगा, जिसे हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। Bye bye.